Hello learners, welcome to our channel Bhagyashree here. आज का जो PYQ है ये डेडलॉक का टॉपिक है, बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। यहाँ पे क्या होता है, GATE_PYQ है। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है एक्चुअल में, ये this one is a process, और यहाँ पे किसकी बात हो रही है, रिसोर्सेज की। कि क्या बात हो रही है, जैसे मैंने आपको बताया था डेडलॉक कब अकर होता है, जैसे P1 है, ठीक है, ये P2 है, और यहाँ पे एक क्या है, रिसोर्सेज है R1। अब ये रिसोर्सेज किसके पास है, P1 के पास है, लेकिन R2 भी डिमांड कर रहा है R1 की। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये होल्ड हो रखा है। कहाँ पे होल्ड हो रखा है, P1 ने होल्ड कर रखा है। R2 कह रहा है कि मेरा काम रुका हुआ है, जब तक मुझे R1 नहीं मिलेगा तब तक P2 का काम रुक रहा है। तो P1 जब तक इसे रिलीज़ नहीं कर देगा, P1 R1 को रिलीज़ नहीं कर देगा, तब तक P2 का काम क्या हो रहा है, स्टॉप है, ठीक है। और एक और प्रोसेस है, क्या है, R2 है रिसोर्स। अब वो किसको चाहिए, वो R2 को चाहिए, P1 को चाहिए, लेकिन वो किसके पास है, वो किसके पास है, वो P2 के पास है। तो अब क्या बना, यहाँ पे एक साइकिल बन गई, साइकिल बन गई ना। अब वो P1 भी अपना रिलीज नहीं कर रहा, वो कह रहा है पहले तुम रिलीज करो। P2 से कह रहा है पहले तुम रिलीज करो, पहले मैं अपना टास्क कंप्लीट करूँगा, फिर तुम अपना टास्क कंप्लीट करना। इस तरीके से एक साइकिल जब जनरेट हो जाती है, क्रिएट हो जाती है, तब क्या होता है, डेडलॉक अकर होता है। तब क्या होता है, डेडलॉक अकर होता है, ठीक है। तो फिर इस तरीके से मैंने सेमाफोर के बारे में बात की थी कि भाई वहाँ पे म्यूचुअल एक्सक्लूसिव लग जाता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या है, ये इसी का ही एक टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पे क्या है, उसी रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं कि एक सिस्टम शेयर कर रहे हैं, क्या शेयर कर रहे हैं, 9 रिसोर्सेज। टेप ड्राइवर मतलब रिसोर्सेज है ये, ठीक है। The current allocation and maximum requirement. तो ये जो प्रोसेस है ना, process P1, P2 and P3, इनको करंट में इतने रिसोर्सेज मिल रहे हैं, P1 को 3, P2 को 1 और P3 को 3। लेकिन इनकी रिक्वायरमेंट कितनी है, P1 कह रहा है मुझे 7 रिसोर्सेज चाहिए, मेरे को 3 मिल रहे हैं, मुझे और 4 और 2। P2 कह रहा है मुझे 5 और 2, तब मेरा टास्क कंप्लीट होगा। और P3 कह रहा है मुझे 2 और 2, तब जाके मेरा काम कंप्लीट होगा। Got that? तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, the current allocation of maximum requirement of tape driver for that process, ये वाले, ठीक है, ये यही पॉइंट कह रहे हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि क्वेश्चन पूछा गया है कि आपको यहाँ पे बताना है best describes current state of the system, कि सिस्टम का करंट स्टेटमेंट स्टेट क्या है, सेफ में है पर डेडलॉक, डेडलॉक अकर कर रहा है, या सेफ है बट नो डेडलॉक है, डेडलॉक है या नहीं है, सेफ है या नहीं है, ये बताना है। क्लियर? सो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया तो बहुत आसान हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि कितने हैं टोटल, नाइन है। एलोकेट कितने किए गए हैं, वन टू थ्री, यानी टोटल सेवन एलोकेट किए गए हैं। ठीक है, टोटल कितने हैं, टोटल है नाइन और एलोकेट कितने किए गए हैं, सेवन। तो कितने रिमेनिंग है अभी सिस्टम के पास, टू एक्स्ट्रा है अभी। Nine minus seven equal to two. Two ऐसे रिसोर्सेज हैं हमारे पास जो ना तो पी वन को दिए गए हैं, पी टू के पास भी नहीं है और पी थ्री के पास भी नहीं है। ठीक है, तो टू रिसोर्सेज अभी सिस्टम के पास हैं। तो अब ये डेडलॉक में ना आए, ठीक है, जो ये प्रोसेस है ये डेडलॉक में ना आए, इसके लिए क्या करेंगे, जस्ट वेट, इसके लिए क्या करेंगे, तो अब देखेंगे कि इसकी रिक्वायरमेंट कितनी है, थ्री तो दे रखे हैं, तो इसको कितने और चाहिए, चार और चाहिए, इसको फाइव चाहिए, लेकिन सिस्टम के पास कितने हैं, ओनली टू है। लेकिन पी थ्री को कितने चाहिए, टू चाहिए। तो क्या करेगा सिस्टम, सबसे पहले पी थ्री के पास जाएगा और पी थ्री को जो, अ, दो रिसोर्सेज रह रहे थे ना वो दे दिए पी थ्री को। अब पी थ्री के पास three plus two equal to five resources हो गए। अब उसने उन्हें पी थ्री ने अपना काम कंप्लीट कर दिया, अब पी थ्री आउट हो गया। क्वेश्चन इस तरीके से भी आता है कि सीक्वेंस बताइए कि सबसे पहले किसने काम पूरा किया अपना and then after what come. ठीक है, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले पी वन ने, पी थ्री ने काम कंप्लीट कर दिया। अब सिस्टम के पास कितने रह गए, टू नहीं रहे अब सिस्टम के पास, अब सिस्टम के पास फाइव रह गए, क्योंकि थ्री ने, थ्री जो काम कंप्लीट हुआ था वो और जो टू एक्स्ट्रा दिए थे वो, टोटल हमारे फाइव रिसोर्सेज फ्री हो गए। अब सिस्टम ने क्या कहा, सिस्टम ने कहा फाइव रिसोर्सेज इसको चाहिए। ठीक है, फाइव रिसोर्सेज किसको चाहिए, पी टू को चाहिए, और एक फोर रिसोर्सेज भी चाहिए इसको। तो अगर इसको भी दे देंगे तो भी अपना काम कंप्लीट हो जाएगा, इसको भी दे देंगे तो भी काम कंप्लीट हो जाएगा। तो हमारे पास तो फाइव कंप्लीट हो गए ना, फाइव रिसोर्सेज हमारे पास अभी है। तो हम अगर पी वन को पहले दे देते हैं तो भी अपना पी वन फ्री हो जाएगा, फिर पी टू को दे देंगे, फिर, फिर तो सेवन रिसोर्स फिर फ्री हो जाएँगे। अगर हम पी वन को फोर रिसोर्सेज दे रहे हैं और उसके पास थ्री ऑलरेडी थे तो पी वन का काम कंप्लीट हो गया, अब सेवन रिसोर्सेज फ्री हो गए। लेकिन पी टू को कितने और चाहिए, फाइव चाहिए, तो सेवन में से फाइव देंगे। तो हमारा सिस्टम क्या हो गया, अभी सेफ स्टेट में है, क्योंकि सेफ स्टेट में है और all the processes can complete their task.
ठीक है, तो आपका जो सिस्टम है वो डेडलॉक भी अकर नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, safe and not deadlock. Understand क्या हुआ है? तो या तो P1 पहले कर देगा या फिर P2 पहले कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इस तरीके से वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आएगा। उस टाइम पे क्वेश्चन ही आपसे ऐसा पूछा जाएगा, रिसोर्सेज आपको इस तरीके से अवेलेबल हो जाएंगे ना कि आप अपने आप ही बता दोगे। तो सबसे पहले P3 ने किया, फिर P1 का काम कंप्लीट कर दो या P2 का, डजेंट मैटर। और अगर क्वेश्चन में आ भी गया ना सीक्वेंस में, तो वो आपको रिसोर्सेज ही ऐसे अवेलेबल करेंगे कि भाई आप खुद ही कह दोगे कि P2 three और P2 फिर P1 है, ठीक है, इस तरीके से। या फिर वो आपको आइदर करके दे देंगे। इस तरीके का क्वेश्चन आया तो आपको आइदर करके दे देंगे, इस तरीके से, आइदर और और, क्लियर। सो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छा है, इसमें क्वेश्चन आ सकते हैं, इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, clear. So thank you, thanks for watching, bye bye.